Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, ये एक रिमाइंडर वीडियो है। choice filling का आज लास्ट डेट है। All India quota, open quota या फिर डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए जो स्टूडेंट admission लेना चाह रहे हैं second राउंड के लिए choice filling उनको आज ही करना होगा। choice filling करने के बाद में ऑटो लॉक हो जाएगा रात को 12 बजे, लेकिन आपने अगर इसको लॉक करना है तो आज 4 बजे बाद में इसको लॉक कर सकते हैं और उसके बाद में प्रिंट ले सकते हैं। तो इसमें आप जैसे ही ओपन करेंगे, यहाँ choice filling का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आप एक बार चॉइस दोबारा से चेक कर लेना, आपने जो चॉइस फिल किए हैं वो चॉइस से आपने कौन कौन से किए हैं, सही एक्यूरेट है या नहीं है, कहीं mbbs की जगह उसमें bds तो फिल नहीं हो गया है। तो इस प्रकार से आप एक बार फिर से चॉइस चेक कर लेना और चेक करने के बाद में आज शाम को 4 बजे के बाद में आप इसको लॉक कर सकते हैं। लॉक करने के बाद आप प्रिंट ले सकते हैं। प्रिंटर अवेलेबल है तो प्रिंटर से प्रिंट ले लें, अदरवाइज डिजिटल मोड में इसको अपने फोन में सेव करके रख लें, जो आपकी चॉइसें रहेंगी उनको। ध्यान रहे ये ऑटो लॉक रात को 12 बजे है, लेकिन इससे पहले आज शाम 4 बजे से 12 बजे बाद में आप इसको लॉक कर सकते हैं। अभी मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूंगा कि first round में अगर कोई स्टूडेंट लॉक नहीं करता है तो वो इतनी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि first round फ्री एग्जिट होता है, आगे के राउंड्स भी होते हैं। second राउंड में मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि इसको 4 बजे बाद में आप एक बार लॉक करके इसका प्रिंट संभाल के रख लें। हालांकि ये ऑटो लॉक हो जाएगा अपने आप, और दूसरे दिन आप 10 बजे बाद इसका कभी भी प्रिंट ले सकते हैं, वो प्रिंट अवेलेबल होगा, फिर भी आप इसको लॉक कर सकते हैं 21 तारीख को 4 बजे के बाद में। तो ये एक रिमाइंडर वीडियो था, ये इसलिए बनाया गया है कि काफ़ी स्टूडेंट ये सोच के रह जाते हैं कि कल चॉइस कर देंगे, परसों कर देंगे, और वो आखिर भूल जाते हैं, चॉइसें रह जाती हैं। तो आप अगर second राउंड में admission लेना चाहते हैं तो अपने टाइम से चॉइस फिल कर दे। बाकी कंडीशन के वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, क्या रूल है, क्या रेगुलेशन है, किस प्रकार से चॉइस फिल करनी चाहिए, ये वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप प्रीवियस वीडियो चैनल सर्च करके देख सकते हैं। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।